coronavirus को लेकर लगातार सभी राज्यों की सरकारों ने अपने अपने अनुसार निर्देश जारी कर दिए हैं। इस तरह के निर्देश जारी कर दिए गए हैं ताकि किसी को कोई समस्या का सामना न करना पड़े।
पूरे विश्व में इस वक्त कोरोना का प्रकोप है और एक बड़ी लड़ाई समाज द्वारा लड़ी जा रही है। पूरे देश में इसके लिए कड़े कदम उठाए जा रहे हैं। बात करें तेलंगाना की, तो तेलंगाना की राजधानी में भी कड़े कदम उठाए गए हैं। हुमायूं नगर पुलिस स्टेशन लिमिट में वाहनों की चेकिंग की जा रही है। बिना कारण आने जाने वाले लोगों पर रोक लगाई जा रही है। और मसब टैंक पर वेस्ट जोन डीसीपी AR Srinivas और ट्रैफिक डीसीपी बाबू राव ने सभी गाड़ियों की चेकिंग करते हुए लोगों को हिदायत दी है कि बिना कारण ना घूमें और अगर बिना कारण घूमते हुए नजर आएंगे तो उन पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
वेस्ट जोन में आज करीब 25 चेक पोस्ट अरेंज किए गए। इसमें लगभग हमारे पूरे स्टाफ, वेस्ट जोन का स्टाफ और 5-6 प्लाटून पूरे मिलके ये चेक पोस्ट का जो चेकिंग है पूरे सवेरे 6 बजे से शुरू करके पूरा अभी लागू है। आज शाम फिर 6:30 बजे से लेके कल सवेरे 6 बजे तक 100% कर्फ्यू क्लैंपिंग होगा। तो ये जो इसमें कल हम लोग देखे रात के 10 बजे 12 बजे भी पब्लिक रोड पे आके बच्चों के साथ और उनके लेडीज़ के साथ बाहर घूम रहे टू व्हीलर्स और फोर व्हीलर्स में। कल ज़्यादातर ये जो एरियाज़ में है हमारे वेस्ट जोन के थोड़े एरियाज़ में बोलने के बावजूद भी पब्लिक नहीं मानी, तो इनके ऊपर माइल्ड हम लोग फोर्स भी यूज़ करना पड़ा कल। लेकिन आज से ये 100% जो कर्फ्यू गवर्नमेंट का जो ऑर्डर है उसके हिसाब से 100% 6:30 के बाद 100% कर्फ्यू लागू होगा। इसमें केवल मेडिकल शॉप्स और हॉस्पिटल्स ओपन रहेंगे, बाकी सब बंद होगा। कोई भी दुकान खुला नहीं रहेगा, कोई भी होटल खुला नहीं रहेगा। तो पूरी पब्लिक तो ये जो गवर्नमेंट का ऑर्डर है इसको इसके नज़र में रखते हुए 100% पुलिस को कोऑपरेट करने की हमारा जो ये मांग है, मेरे ख्याल से पब्लिक इसको पूरी करेगा, ये हम लोग सोच रहे हैं।
सर, आप अभी जो लोग बाहर, तो इन लोगों के लिए कुछ स्पेशल आप जगह बनाएंगे या फिर इनको बिल्कुल रोक दिया जाएगा सर?
ये नहीं, ये जो पब्लिक हम लोग खाना बांटने के वजह से लोग परमिशन मांग रहे हैं, ये परमिटेड नहीं है। जिसका अगर से किसी को खाना नहीं है तो गवर्नमेंट उसका देखभाल करेगा। जी, हॉस्पिटल में जाके थोड़े लोग खाना बांटने की वो लोग परमिशन पूछ रहे हैं, ये सब इलीगल है। कोई किधर बाहर जाके किसी के खाना बांटने का ज़रूरत नहीं है। ये अलग से एक दूसरा सोर्स ऑफ इन्फेक्शन होगा। ये पूरा गवर्नमेंट का जो ये ऑर्डर है, ये पूरा कोई भी पब्लिक मतलब जमा नहीं होना, किसके घर में वो बैठ के ये जो coronavirus है जितना डेडली ये बीमारी फैल रहा है, कितनी तेज़ी से फैल रहा है, इसको कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट ये जो कर्फ्यू के जितने भी ये सिस्टम्स है ये पूरे लागू किए। इसको पूरे पब्लिक सपोर्ट करना और घर में रहना, बाहर कोई नहीं आना। बाहर आए तो उनका क्या है, खुद उन्हीं का नुकसान है। बाहर आए तो ये बाहर से लोग इन्फेक्शन ले जाके घर में खुद फैलाएंगे तो ये भी सफ़र होंगे। अगर से किसी का घर में इन्फेक्शन है, बाहर आएगा तो वो पब्लिक में बाहर आके पब्लिक को इन्फेक्ट करेगा। तो ये बाहर का इन्फेक्शन घर में नहीं जाना, घर का इन्फेक्शन बाहर नहीं आना। तो इसका मेन गवर्नमेंट का ये जो है आदेश, इसको पूरा हम लोग 100% इसको ओबे करना। अगर से कोई ओबे नहीं करता तो सख्त कानूनी उनके साथ कार्रवाई होगा। और हमारा पूरा पुलिस का यही उनसे गुजारिश है कि जितने हम लोग पुलिस वाले पूरे रोड पे रह के काम कर रहे हैं तो इनका सब लोगों का मदद करें, क्योंकि जितने कम मोहतात में लोग बाहर आएंगे तो उतना रोड भी क्लीन रहेगा। जो एसेंशियल सर्विसेज है, डॉक्टर्स है और जितने भी ये मेडिकल स्टाफ है और हॉस्पिटल में कितने भी सर्विसेज करने जाने वाले और ये कोविड coronavirus को कंटेन करने के लिए सारे लोग हज़ारों गवर्नमेंट ऑफिशियल्स काम कर रहे हैं। केवल इन्हीं को मतलब परमिशन है यहाँ पे बाहर जाने का। अरे किसी को सामान खरीदना है, तरकारी खरीदना है तो वो लोग सवेरे आके खरीद के फिर इमीडिएटली घर जाना। वो भी ऑलरेडी डीजी साहब और सीएस साहब वो प्रेस मीट में वो लोग बताए कि 3 किलोमीटर रेडियस में, घर के 3 किलोमीटर रेडियस से बाहर वो लोग नहीं जाना, घर से गए तो इलीगल है, इसके कानूनी कार्रवाई किया जाएगा। 188 सेक्शन है, 269, 270, 271 IPC, ये पूरे सेक्शंस लागू होंगे। अगर कोई भी ये जियो गवर्नमेंट जो इशू किया जियो उसको वायलेट करेंगे तो ये पूरे सेक्शन उनके ऊपर लागू होगा और उनको अरेस्ट करके रिमांड भी करने की हम लोग पीछे नहीं हटेंगे।
सर ये कब तक क्या टाइमिंग रहेगा?
सर, ये coronavirus के तहत अपने वेस्ट जोन में कितने केसेस आप?
नहीं, ये तो हम लोग को गवर्नमेंट से एक लिस्ट आता, वो लिस्ट हम लोग वेरीफाई करके फिर हम लोग कंसोलिडेट करके हम लोग सीपी ऑफिस के ज़रिए और गवर्नमेंट को जाएगा। तो हमारे पास करीब वेस्ट जोन में काफ़ी लोग हैं जो बाहर से विदेश से आए, यहाँ पे रह रहे, बाहर जाके फिर वापस आए। इस तरह के लोग का लिस्ट हम लोग को जो आया ट्रैवलर्स लिस्ट है, उसको हम लोग वेरीफाई कर रहे हैं। वो मेडिकल टीम के साथ वेरीफाई कर रहे हैं। पुलिस को इसमें मतलब एक्सपर्ट्स नहीं है, मेडिकल एक्सपर्ट्स, और पुलिस का MCH का जो हेल्थ टीम है, वो हेल्थ टीम और DM&HO का टीम जो है, उनके साथ पुलिस वाले जाके वो जिधर जो भी जिधर भी सस्पेक्टेड है या नहीं तो ट्रैवलर्स हैं, तो हर ट्रैवलर जिधर चेक कर रहे हैं कोई सस्पेक्ट नहीं होता, ट्रैवल करके आए, लेकिन इसी को उनको चेक स्क्रीन करने के लिए ये मेडिकल हेल्थ टीम वहाँ जाके उनको एक स्टैम्प भी लगा रहे। तो ये पूरा उन्हीं के सेफ्टी के लिए है और पब्लिक के सेफ्टी के लिए है। तो इसमें पुलिस वाले डॉक्टर्स के साथ मतलब उतना ही काम कर रहे हैं जितने डॉक्टर्स भी काम कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि पुलिस वाले जाके खुद कर रहे हैं, ये पुलिस वाले नहीं कर सकते अकेले। तो इसीलिए GHMC का हेल्थ टीम या DM&HO का उनका जो भी टीम जा रहे हैं उनके साथ जाके लोग चेक करने का आदेश है इनको। उसी हिसाब से हमारे पुलिस इंस्पेक्टर्स हो, चाहे SIs हो और पुलिस कांस्टेबल्स हो, सब लोग उनका मदद करते हुए ये चेकिंग कर रहे हैं।
Thank you sir.
Thank you sir. Thank you.